अब 21,000 रुपे मासिक वितन पाने वाले करमचारियों को करमचारी राजे बिमानिगम की स्वास्थ बिमा सुब्धा मिलेगी किंद्रिश्रम मंत्री बंडारु दत्तत्रे की अध्यक्षता में यह फैसला लिया गया ESIC योजणा के तहर स्वास्थ बिमा लाप पाने के लिए अधिक्तम वेतन सीमा को मौझूदा 15,000 रुपे से बढ़ा कर 21,000 रुपे कर दिया गया है यही नहीं इससे अधिक वेतन होने पर करमचारियों को ESIC की सुधा लेने का विकल्प मिलेगा वहीं जो करमचारी ESIC योजणा के दायरे में आते हैं अगर उनका वेतन निर्धारी सीमा से अधिक हुआ तो उनकी सद्यसता और बीमा कवर खत्म कर दिया जाएगा यह 9 नियम एक अक्टूबर से लागू होंगे निगम ने यह फैसला बढ़ती महंगाई और सैलरी में हो रही बढ़हुत्री के मद्दे नजर लिया है लेकिन इस फैसले के बाद अब इस योजणा में करीब 50 लाग करमचारी बढ़ जाएंगे फिलहाल इस योजणा में 2 करोन से ज्यादा लोग शामिल है हाली में सरकार ने अकुशल गैर क्रिशी कामगारों के लिए निम्तम मजदूरी में बढ़हुत्री का तौफ़ा दिया था और अब EASIC का तौफ़ा कमचारीों के लिए बेहत खुशी की बात है देखते रहे ये डीवी लाई